अगर आपके नसनस में कमजोरी आ गई है आप अपने बीबी के साथ बिस्तर में जाते ही जड़ जाते हो बीबी को जरासा भी संतोष्ट नहीं कर पाते डालते ही आपका बिर्य टपक जाता है तो यह अद्भुत जड़ी बूटी का आप इस अद्भुत आउसदी का उपयोग कर लो लगातार पूरी रात ठुकाई करते रहोगे ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी जाड़ दोगे खुस हो जाएगी बीबी फिर भी आपका बीर यह नहीं जड़ेगा ठुकाई करने के लिए तयार रहेगा आपका हतियार विलकम दोस्तों आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है फ्रेंड आज हम आपके लिए एक ऐसी कमाल की आयूरवेदिक औसधी लेकर आया हो जिसका उपयोग करने से आपकी बीरिये गोंद से भी जादा गाड़ा हो जाएगा ठोकते ठोकते पसीना निकल जाएगा लेकिन आपका बीरिये नहीं जड़ेगा बीबी को खु पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अदभुत आउसधी को इस अदभुत आउ पहचान से देख लो और पहचान लो और दूसरी चीछ चाहिए आपको गुड गुड जो हर किचन रूम में आसानी से मिल जाता है तो आपको इस गुड और आपको इस लहसून का उप्योग करके अपने बीर्य को गोंद से भी ज़्यादा गाड़ा बना सकते हैं और अपनी संभोग करने की च्छमता को बढ़ा सकते हैं जिन लोगों को जो नामर्द हो चुके हैं जिनका लिंग जरासा भी खड़ा ही नहीं होता उनके लिए यह बहुत ही ज़्यादा कमाल की आयुरवेदिक आउसदी है जो सिगरपतन की समस्या से परिसान है जिनका डालते ही बीर जड़ जाता है उनको बहुत ही ज़्यादा उनके लिए फाइदे मंद है जिनका जो सिगरपतन की समस्या से परिसान है जो लोग नामर्द नपुनसक हो चुकी है उनके लिए फाइदे मंद आउसदी है जिन लोगों को धात रोग जैसी खतरनाग बीमारी है जिनको धात रो जिससे उनका सरीर बहुत ही जादा दूबला पतला खोखला हो जाता है कमजूरी आ जाती है और जिन लोगों को नाइट फाल्ट सुपनदोस जैसी खतरनाग बीमारी है जिनको रात में सोते समय उन्हें पता भी नहीं चलता उनका बीर ये जड़ जाता है तो उनके लिए यह लहसून यह गुड अमरीत के समान है मात्र आपको इसका सही तरीके से उप्योग करना है तो सबसे पहले आपको इस लहसून को लेना है लहसून की चार कलियों को अच्छी तरीके से कूट कर इसका पेश्ट तयार कर लें इसका पेश्ट तयार करने के बाद आपको लगभग दो चम्मच की मातरा में गुड आप छोटा सा गुड लें उसमें दो चम्मच की मातरा में पाउडर करके कूट कर मिलाएं और मिलाकर आपको सुबह सुबह खाने से पहले खाली पेट आपको इसका सेवन कर लेना है और साम को इसी प्रकार से खाना खाने से पहले आपको इसका सेवन कर लेना है मात्र दस दिनों तक सेवन कर लो ठोक ठोक कर फार दोगे बीबी की मसीन चीखे निकालेगी बीबी पूरी रात फिर भी आपका बीर ये नहीं जड़ेगा आपकी संभोग करने की टाइमिंग बढ़ेगी आपकी सिघरपतन की समस्या हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी जो लोग नामर्द नापुनसक हो चुके हैं वे लोग बीबी को देखते ही उनका हतियार खड़ा हो जाएगा बीबी की ठुकाई करने के लिए फ्रेंड यह आपके बीर्यको गोंद से भी ज़्यादा गाढ़ा कर देगा फ्रेंड अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर द नौलेज़फुल वीडियो देखते हैं इस वीडियो को अपने दोस्तों रियर्यटियो में सभी को सेयर करें फ्रेंड अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड